इस बीच एक और बड़ी खबर, बड़ी जानकारी आ रही है, वो हम आपको बताने जा रहे हैं। Narnaul से जहां पर नवजात शिशु की हत्या की कोशिश की गई है। बड़ी खबर आपको बता दें, मां ने ही दबाया नवजात का गला। ये इस वक्त की बड़ी खबर। आईसीयू में भर्ती थी 2 माह की नवजात, इस वक्त की बड़ी खबर। तो CCTV में कैद ये पूरी घटना हुई है, शर्मसार कर देने वाली घटना। नवजात शिशु की हत्या की कोशिश की है एक मां ही, मां का क्रूर चेहरा जो है, एक मां का क्रूर चेहरा वो CCTV में कैद हुआ है। आईसीयू में भर्ती थी 2 महीने की नवजात, तो CCTV में कैद हुई महिला की हरकत। तो बता दें आपको ये बड़ी खबर, डॉक्टर्स ने थाने में फिलहाल शिकायत जो है वो दर्ज करवा दी है। नवजात शिशु की हत्या की कोशिश की है और ये हत्या की कोशिश उसी बच्चे की मां ने की है। नवजात का गला दबाती हुई CCTV में कैद हुई है।
सुबह 3, 3:30 बजे की बात है। तो जब मैंने फुटेज देखा तो मैं बिल्कुल बता नहीं सकता, उस टाइम पे मैं एक घंटे के लिए मैं खुद ब्लैंक हो गया कि ये हुआ क्या, क्योंकि मैंने उसको गला दबाते हुए देखा, वो करीब 15 से 20 मिनट तक बच्चे का गला दबा रही थी। उसने बच्चे की गर्दन बिल्कुल ट्विस्ट कर दी और पहली बार ऐसी चीज़ देखी है मैंने भी लाइफ में। बहुत पेशेंट बचाए हैं, 15 साल हो गए हैं मेरे को ये काम करते हुए, लेकिन खुद की Mother को ऐसा करते हुए देख के मैं खुद ही हिल गया था कि ये क्या हुआ एकदम से।
कोई गांव की 2 महीने की बच्ची है जो इलाज के लिए यहाँ एडमिट है। बच्ची के पास उसकी माँ और परिवार वाले हैं। रात को बच्ची की जो माँ है उसने बच्ची का गला घोट कर बच्ची को मारने की कोशिश की है। जो इस सूचना पर मेरे चौकी इंचार्ज महावीर चौकी इंचार्ज अश्विनी सब इंस्पेक्टर तथा मैं भी मौके पहुंचा। वहाँ पर हमने उसके हॉस्पिटल के CCTV कैमरे को चेक किया, जिससे साफ दिख रहा था कि बच्ची की जो माँ है वो बच्ची का गला दबा रही है।
संवाददाता जोगिंदर कुमार हमारे साथ इस बीच फोन लाइन पर जुड़ गए ज्यादा जानकारी के साथ। जोगिंदर, काफी शर्मसार कर देने वाली घटना है कि किस तरीके से एक मां जिसने अपने बच्चे को जन्म दिया वही उसकी हत्यारी बन गई। हालांकि कोशिश उसने की, कैमरे में कैद हुई। बच्ची की हालत फिलहाल कैसी बताई जा रही है?
अंजलि देखिए, जो बच्ची है उसका जब वो गला दबाने की घटना के बाद में उसकी हालत नाजुक बन गई थी और नाजुक हालत के चलते उसे जेके लोन अस्पताल जयपुर में एडमिट करवाया गया है और वहां से भी हमने बच्ची के जो स्थिति है उसके बारे में जानकारी जो प्राप्त की है। अभी बच्ची की जो हालत है वो नाजुक है, स्थिर नहीं है बच्ची। लेकिन इस घटना ने बिल्कुल जो माँ की ममता है उसको झकझोर कर रख दिया है कि एक माँ अपनी बेटी का गला कैसे घोंट सकती है, जबकि बेटी माँ के आंचल में अपने आप को सुरक्षित महसूस करती है और उसी आंचल में आपने देखा किस तरह से CCTV कैमरे में कि माँ के आंचल में जब वो गोद में बैठी है और वही माँ जिसने जन्म दिया वही उसका गला दबाकर उसे मारने का प्रयास कर रही है।
जी।
हालांकि कहा जाता है कि मारने वाले से बचाने वाला बड़ा होता है। उस बच्ची की जान तो बची है, लेकिन अभी उसकी जो स्थिति है वो काफी नाजुक बनी हुई है। हालांकि Police ने 307 के तहत मामला दर्ज कर उसकी मां को गिरफ्तार कर लिया और नसीरपुर जेल में उसे भेज दिया है। लेकिन ये घटना एक मां के लिए नहीं बल्कि दूसरी मां के लिए भी सीख है कि किस तरह से एक मां हत्यारन का रूप धारण करती है और अपनी बेटी को मौत के घाट उतारने के लिए वो तैयार हो जाती है। एक बहुत ही शर्मनाक घटना ये सामने आई है। जी
जोगिंदर, फिलहाल इस घटना के सामने आने के बाद क्या जांच किस तरीके से चल रही है? महिला परिवार वालों का, क्योंकि बताया जा रहा है परिवार वाले भी वहीं पे थे, परिवार वालों का क्या कहना है? और ये महिला जिसे गिरफ्तार फिलहाल कर लिया गया है, क्या इसका मानसिक संतुलन ठीक है या फिर क्या वजह थी जो उसने ये कदम उठाया?
देखिए, परिवार वाले कैमरे के सामने तो कुछ भी बोलने के लिए तैयार नहीं है, लेकिन जहां तक जो हमने पूरी जांच पड़ताल की है इस मामले में कि बच्ची जन्म से ही उसके सांस की बीमारी थी और बच्ची बीमार थी। हालांकि डॉक्टरों की माने तो उसकी बीमारी धीरे धीरे ठीक भी होने लगी थी और काफी हद तक वो बच्ची ठीक भी हो गई थी। तो कहीं ना कहीं माँ को ये अंदेशा था कि जन्म से ये बच्ची बीमार है और कहीं आने वाले टाइम में, एक तो बच्ची और आने वाले टाइम में ये कहीं गंभीर बीमारी के रूप धारण ना कर ले और उसके लिए वो कहीं मुसीबत ना बन जाए, तो कहीं ये सोच हो सकती है माँ की। और लेकिन बच्ची कैसी भी हो, बीमार हो, लेकिन आप देखिए कि जो अपाहिज बच्चे पैदा होते हैं, माँ बाप उन्हें भी पालते हैं, बड़े भी होते हैं और वो क्षेत्र में नाम भी कमाते हैं।
जी।
लेकिन इस तरह की घटना माँ के द्वारा दिए जाने का जो अंजाम रहा वो तो ठीक है, Police ने उसे गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। अब बच्ची की जो स्थिति है उस पर नजर बनाई हुई है Police. हालांकि वहाँ जो जयपुर है, जेके लोन अस्पताल है, वहां भी जाएगी, इसकी जांच करेगी। Police से जब हमारी बात हुई तो Police ने कहा कि अभी जांच का मामला हम जांच कर रहे हैं, लेकिन प्रथम दृश्य में जो 307 का मामला जो बनता था उसके तहत मामला दर्ज कर मां को गिरफ्तार कर लिया गया था, जिसे न्यायालय में पेश किया गया और अब उसे न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया है। जी।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया जोगिंद्र कुमार इस तमाम जानकारी के लिए। तो दिल दहला देने वाला ये मामला निकलकर सामने आया है कि जिस मां ने एक बच्ची को जन्म दिया वही उसकी हत्यारा उसकी हत्या करने के लिए आमादा हो गई। हालांकि बेहद शर्मसार कर देने वाली घटना जो है वो सामने आई है Narnaul से। फिलहाल महिला को गिरफ्तार कर लिया गया है, लेकिन बच्ची की हालत अभी भी नाजुक बनी हुई है। आईसीयू में भर्ती थी 2 महीने की नवजात। हालांकि रिकवर ये हो रही थी, लेकिन इस दौरान इसकी मां जो है, जिसने इसे जन्म दिया है, वही इसकी हत्यारा बनने को आमादा हो गई। और CCTV में कैद ये घटना बेहद शर्मसार, रोंगटे खड़े कर देने वाली है, क्योंकि जो वहां पर डॉक्टर्स थे उनका भी कहना है कि जब उन्होंने ये पूरी वीडियो देखी तो वो भी काफी देर तक सन्न रह गए कि कैसे एक मां अपने बच्चे को ही मौत के घाट उतारने की कोशिश कर सकती है। और ये तस्वीरों में दिख रहा है, Narnaul का यह मामला है, मां ने ही नवजात का गला दबा दिया। फिलहाल आप देखिए, क्योंकि बच्चे को समय रहते बचा लिया गया, लेकिन हालत नाजुक बनी हुई है। नवजात शिशु की हत्या की कोशिश यहां पर की गई, उसकी मां ने ही नवजात का गला दबाया है। हालांकि डॉक्टर्स की सूझबूझ के चलते बच्ची को फिलहाल बचाने की पूरी कोशिश जो है वो की जा रही है, लेकिन अभी भी बच्ची की हालत नाजुक बनी हुई है।